हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, सावन के महीने में आने वाला Nag Panchami का पर्व काफ़ी खास माना जाता है, जो इस बार 13 अगस्त दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा। इस दिन लोग नाग देवता की पूजा करते हैं। रुद्राभिषेक कराने के लिए भी ये दिन काफ़ी शुभ माना जाता है। मान्यता है कि इस दिन जो व्यक्ति नाग देवता की पूजा कराने के साथ साथ शिव की पूजा व रुद्राभिषेक करता है, उसके जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। दोस्तों, पौराणिक कथाओं के अनुसार Nag Panchami का एक किस्सा भगवान कृष्ण से भी जुड़ा है। कहते हैं कि एक बार जब भगवान कृष्ण अपने दोस्तों के साथ खेल रहे थे, तब गलती से उनकी गेंद नदी में जा गिरी। इस नदी में कालिया नाग का वास था। गेंद नदी में जाती देख भगवान कृष्ण नदी में जा कूद पड़े। नदी में कालिया नाग ने भगवान कृष्ण पर हमला कर दिया, लेकिन भगवान कृष्ण ने उसे सबक सिखाया। भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण जी को जानने के बाद कालिया नाग ने उनसे माफ़ी मांगी और वचन दिया कि वो अब से किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। कहते हैं कि कालिया नाग पर श्री कृष्ण की विजय को भी Nag Panchami के रूप में मनाया जाता है। कहते हैं कि कुंडली में यदि कोई भी दोष हो, खासकर काल सर्प दोष, तो Nag Panchami के दिन इसकी शांति की पूजा करवा सकते हैं। यह दिन कई दोषों से मुक्ति पाने के लिए सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन ओम नमः शिवाय और महामृत्युंजय मंत्रों का जाप सुबह शाम करना चाहिए। मान्यता है कि इस दिन शिवलिंग का दूध से रुद्राभिषेक कराने से प्रत्येक मनोकामना पूर्ण होती है। जिनकी कुंडली राहु दोष होता है, उनके लिए भी इस दिन रुद्राभिषेक करवाना फलदायी माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन सर्पों को मतलब सांपों को स्नान कराने, दूध पिलाने व उनकी पूजा करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार Nag Panchami सावन महीने के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाई जाती है। इस बार पंचमी तिथि की शुरुआत 12 अगस्त 2021 को गुरुवार की दोपहर तीन बजकर चौबीस मिनट से हो जाएगी और इसकी समाप्ति 13 अगस्त दिन शुक्रवार को दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट पर होगी। अतः Nag Panchami का पर्व 13 अगस्त को मनाया जाएगा। Nag Panchami पूजा का सबसे शुभ मुहूर्त 13 अगस्त को सुबह पाँच बजकर अड़तालीस मिनट से आठ बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, अब मैं आपको Nag Panchami की कथा बताता हूँ।
किसी राज्य में एक किसान परिवार रहता था। उस किसान के दो लड़के और एक लड़की थी। एक दिन हल जोतते समय गलती से उसके हल से नाग के तीन बच्चे कुचले कर मर गए। यह देख उनकी बच्चों की जो माँ थी, नागिन ने अपनी संतान के हत्यारे से बदला लेने का संकल्प किया। रात के समय अंधकार में नागिन ने किसान, उसकी पत्नी व दोनों लड़कों को डस लिया। अगले दिन जब सुबह सुबह नागिन किसान की पुत्री को डसने के उद्देश्य से किसान के घर की तरफ फिर चली तो किसान की कन्या ने उसके सामने दूध से भरा कटोरा रख दिया और हाथ जोड़कर उससे क्षमा मांगी। नागिन ने कन्या से प्रसन्न होकर उसके माता पिता व दोनों भाइयों को पुनः जीवित कर दिया। कहते हैं कि उस दिन श्रावण शुक्ल पंचमी थी। मान्यता अनुसार तब से आज तक नागों के कोप से बचने के लिए Nag Panchami के दिन नागों की पूजा की जाती है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको Nag Panchami से जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह इसे शेयर करें और कमेंट बॉक्स में Nag Panchami के बारे में आप लोगों का क्या कहना है हमें लिख के ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों, ओम नमः शिवाय भी लिखें कमेंट बॉक्स में। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।